गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में प्राचीन काल में भारत तथा तिब्बत के संबंधों के बारे में अध्ययन करेंगे। तो देखिएगा फ्रेंड्स, इससे पहले वाले वीडियो में हमने प्राचीन काल में भारत एवं मध्य एशिया के बीच जो संबंध थे उनके बारे में जानकारी प्राप्त की, बृहत्तर भारत के बारे में जानकारी प्राप्त की और इन्हीं से संबंधित है ये कि प्राचीन काल में तिब्बत के साथ भारत के कैसे संबंध थे। ठीक है, तो यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और वीडियोज़ को लाइक एंड शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी पहुंच सके और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप एग्जाम की अच्छे से तैयारी कर सकें। तो चलिए पढ़ते हैं प्राचीन काल में भारत तथा तिब्बत के संबंध। पामीर के पठार से आच्छादित तिब्बत एक दुर्गम एवं हिममंडित पहाड़ी प्रदेश है। यह तीन बड़े क्षेत्रों में विभक्त है जिन्हें छोलखा कहा जाता है। महाभारत एवं कालिदास के रघुवंश महाकाव्य में तिब्बत का उल्लेख त्रिविष्टप नाम से मिलता है, लेकिन इसके साथ भारत का संपर्क वस्तुतः बौद्ध धर्म के माध्यम से हुआ था। तो जब हम लोगों ने आपको बौद्ध धर्म पढ़ाया था तो ये भी बताया था कि भाई बौद्ध धर्म का प्रचार कहाँ कहाँ पर हुआ। ठीक है, तो आप वीडियोस पहले वाले वीडियोस को ध्यान से देखिएगा, आपको आ, समझने में हेल्प मिलेगी। ओके, तिब्बत का प्राचीन इतिहास अंधकारपूर्ण है। सर्वप्रथम सातवीं शताब्दी में इसके विषय में संसार को कुछ ज्ञान हुआ। इस समय तिब्बत में सांग सांगम्पो नामक एक अत्यंत शक्तिशाली राजा हुआ, जिसने मध्य एशिया पर आक्रमण कर वहां अपना अधिकार स्थापित कर लिया। नेपाल पर भी उसका अधिकार था। उसने चीन तथा नेपाल की राजकुमारियों के साथ अपना विवाह किया। उसी के समय में तिब्बत में बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार हुआ। कहा जाता है कि ये राजकुमारियां अपने साथ बुद्ध की प्रतिमाएं लेकर गई थी। इससे गम्पो के मन में इस धर्म के प्रति आस्था उत्पन्न हुई और उसने थोनमी संभोट नामक विद्वान को अभिलेख, भाषा विज्ञान और व्याकरण के अध्ययन के लिए भारत भेजा। अध्ययनोपरांत वापस लौटकर उसने तिब्बती भाषा के लिए एक वर्णमाला तथा व्याकरण का आविष्कार किया। थम्बोटी को तिब्बती साहित्य का जनक कहा जाता है। सांगम्पो का उद्देश्य भारतीय बौद्ध ग्रंथों का तिब्बती में अनुवाद तैयार कराकर उसे लोकप्रिय बनाना था।
इसके पूर्व तिब्बत के लोग बौद्ध धर्म को मानते थे तथा जादू टोना, भूत प्रेत सहित अनेक प्राकृतिक शक्तियों की पूजा करते थे एवं नाना प्रकार के अंधविश्वासों से ग्रसित थे। बौद्ध धर्म को देशव्यापी बनाने के उद्देश्य से राजा ने नालंदा एवं ओदंतपुरी विश्वविद्यालयों से क्रमशः शांत रक्षित एवं पद्म संभव को तिब्बत आमंत्रित किया। इन विद्वानों ने नालंदा एवं ओदंतपुरी विश्वविद्यालयों से क्रमशः शांत रक्षित एवं पद्म संभव को तिब्बत आमंत्रित किया। इन विद्वानों ने वहां जाकर बौद्ध धर्म को के साथ साथ शिक्षा, साहित्य, लिपि, कला, विज्ञान, औषधि, तंत्र विज्ञान आदि के विकास का मार्ग प्रशस्त कर दिया। इनके निर्देशन में वहाँ विहार का निर्माण हुआ। तिब्बत में बौद्ध धर्म की नींव को सुदृढ़ करने का काम पद्म संभव ने ही किया, जो तंत्र विद्या में निष्णात थे। यहाँ बौद्ध मत की वज्रयान शाखा का प्रचार प्रसार हुआ। यद्यपि प्राचीन तिब्बती समाज में तंत्र मंत्र प्रथाएं थी, लेकिन बौद्ध धर्मानुयायी आज भी पद्म संभव को अपना गुरु मानते हैं। ग्यारहवीं शताब्दी में विक्रमशिला के महान आचार्य अतीश दीपंकर यहाँ पहुँचे तथा सत्रह वर्षों तक निवास कर बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार का महान कार्य किया। इस प्रकार सातवीं से पंद्रहवीं शताब्दी तक तिब्बत के प्रत्येक भाग में बौद्ध धर्म व्यापक रूप से फैल गया। तिब्बती लोग आज भी गर्व से अपने धर्म को बुद्ध का धर्म कहते हैं। धर्म के साथ साथ कुछ अन्य क्षेत्रों में भी भारतीय प्रभाव दिखाई देता है। तिब्बती लिपि का आविष्कार नालंदा विश्वविद्यालय में हुआ। भारतीय शिक्षा प्रणाली को भी तिब्बत में अपनाया गया। वहाँ के मठों एवं विहारों का निर्माण भारतीय विहारों के अनुकरण पर किया गया। समय विहार के वास्तु पर नालंदा एवं ओदंतपुरी की वास्तुकला की छाप मिलती है। तिब्बत में विद्यमान विशाल मंदिर एवं मूर्तियां स्पष्टतः भारतीय हैं। बौद्ध मूर्तियों के साथ साथ नवग्रह, शिव, इंद्र, गणेश, सरस्वती, काली आदि की मूर्तियां भी भारतीय परंपरा एवं प्रभाव की देन हैं। मठों, मंदिरों की दीवारों एवं वस्त्रों पर जल मिश्रित रंगों से जो चित्रकारियां की गई हैं वे भी भारतीय हैं। विक्रमशिला के आदर्श पर निर्मित साक्या विहार लंबे समय तक राजनीतिक एवं धर्म का केंद्र बना रहा। अन्य तिब्बती मठों एवं विहारों में बौद्ध धर्म के प्रसार प्रचार के लिए भारतीय विश्वविद्यालयों की व्यवस्था को ही अपनाया गया। औषधि विज्ञान में भी यह कहा गया है कि शरीर के साथ साथ मन, इंद्रियों तथा आत्मा के प्रसन्न होने पर ही व्यक्ति पूर्ण स्वस्थ होता है।
इस प्रकार तिब्बती संस्कृति के विविध पक्षों पर भारतीय प्रभाव स्पष्टतः परिलक्षित होता है। तिब्बतियों ने बौद्ध की वज्रयान शाखा के मूल संस्कृत ग्रंथों का अनुवाद आज भी सुरक्षित रखा है, जो भारत में प्राप्त नहीं है। इन्हीं के माध्यम से आज विश्व को इस संप्रदाय के विषय में जानकारी हो सकती है। आज तिब्बत चीन के अधीन है। वहाँ के शासक चौदहवें दलाई लामा अपने अनुयायियों के साथ हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में निर्वासित जीवन व्यतीत करते हुए विश्व शांति एवं सद्भाव के लिए बौद्ध धर्म की ज्योति जगाते हुए हैं। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने भारत प्राचीन कालीन जो भारत है, तिब्बत है, इन संबंधों में जानकारी प्राप्त की। इसी प्रकार से IndiaOldDays पे आपको और भी इतिहास विषय की जानकारी मिलती रहेगी, तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।